CRPF technical tradesman 2023। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके admit card और आपके जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उस समय आपके पास कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए और आपके वो डॉक्यूमेंट्स है वो कौन सा डेट से पहले होना चाहिए। जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Kumar SK sir में। कैसे हैं मेरे सभी साथी? आशा करता हूँ अच्छे होंगे, मस्त होंगे और अपने ट्रेड टेस्ट और मेडिकल और अपने फिजिकल में व्यस्त होंगे। देखिए दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, सबसे पहले मैं बात बता दूं कि आपका admit card है वो कब तक जारी होने की संभावना है। तो मैं बता दूं दोस्तों, जो आपका admit card है वो लगभग आपके जून के लास्ट वीक में जारी होने की पूरी पूरी संभावना है। लगभग डेट देखा जाए तो आपका जो डेट है वो सत्ताईस से उनतीस या तीस तारीख तक आपको अपना admit card है वो देखने को मिल जाएगा दोस्तों। अब बात करते हैं कि काफ़ी कैंडिडेट को डाउट होता है कि जो आपका क्वालिफिकेशन है वो क्या होना चाहिए, जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा उसमें आपको कितना टाइम मिलेगा। तो मैं बता दूं दोस्तों सबसे पहले कि आपका जो ट्रेड टेस्ट और मेडिकल, ट्रेड टेस्ट और मेडिकल और डीवी आपके सभी आपके साथ होने वाले हैं। आपको जो टाइम है वो बिल्कुल भी नहीं मिलने वाला है और जो री मेडिकल में टाइम मिलता है वो भी चौबीस घंटे का ही आपको टाइम मिलने वाला है। ये तीनों साथ होने की वजह से आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो क्या है कि आपके पास जो डॉक्यूमेंट्स है वो आपके पास होने चाहिए। अगर वो डॉक्यूमेंट्स बनाने में आपको बिल्कुल भी आपको समय नहीं दिया जाएगा क्योंकि वो डॉक्यूमेंट्स है वो आपके साथ ही होने वाले हैं, क्योंकि फिजिकल, मेडिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन सभी साथ होंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं कि आपका जो डॉक्यूमेंट है वो कब के होने चाहिए। तो जो आपके जो डॉक्यूमेंट है वो एक आठ दो हज़ार तेईस से पहले के होने चाहिए। अगर आपके पास एक आठ दो हज़ार तेईस के बाद में के जो डॉक्यूमेंट है तो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में दिक्कत हो सकती है, वो वहाँ से आपको बाहर कर दिया जाओगे। सबसे पहले बात करते हैं कि जो हमारे ड्राइवर कैंडिडेट है, ड्राइवर कैंडिडेट को सबसे ज़्यादा कंफ्यूज होता है कि जो उनका लाइसेंस है उनमें कंफ्यूज होता है। तो मैं बता दूं दोस्तों, जो ड्राइवर कैंडिडेट की बात करें तो उनके पहले होना चाहिए मैट्रिक पास होना चाहिए, जो दसवीं का आपके पास वो है मार्कशीट है वो ओरिजिनल होना चाहिए, ना कि जेरोक्स होना चाहिए। और जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो आपके पास होना चाहिए। और साथ ही साथ है जो लाइसेंस है, जो हेवी व्हीकल लाइसेंस है वो है आपका जीरो एक जीरो आठ दो हज़ार तेईस से पहले का होना चाहिए। अगर आपका जीरो एक जीरो आठ दो हज़ार तेईस के बाद का लाइसेंस है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये हो गई आपके जो ड्राइवर कैंडिडेट है उनकी बात। अब बात करते हैं कि मैकेनिकल मोटर व्हीकल की बात करें तो इनमें आपका भी मैट्रिक होना चाहिए और टेन प्लस टू है। इनमें दो वैकेंसी आपका था, मैट्रिक और टेन प्लस टू।
तो यहाँ पर आपको क्या है कि जो आईटीआई है वो भी आईटीआई है, वो टू ईयर का आपका आईटीआई है, वो सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। वो सर्टिफिकेट है वो भी आपका जीरो एक और जीरो आठ दो हज़ार तेईस से पहले का आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट होना चाहिए। अगर आपके पास आईटीआई सर्टिफिकेट इसके बाद का डेट का है तो वहाँ पर आपको प्रॉब्लम हो सकता है। और जो भी आपके पास जो मार्कशीट है, टेंथ और ट्वेल्थ का मार्कशीट है, वो ओरिजिनल मार्कशीट आपको लेकर जाना है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के अंदर। अब बात करते हैं कि आपका जो जो बचे हुए ट्रेड है उनकी बात करें तो आपका जो मैट्रिकुलेशन होना है, आपके पास मार्कशीट होना चाहिए और जो आपका जो संबंधित ट्रेड है उसके बारे में आपको क्या है नॉलेज होना चाहिए। और साथ ही बात करें तो कि पायनियर विंग और मेसन और प्लम्बर इलेक्ट्रिशियन की बात करें तो इसमें आपका जो मैट्रिकुलेशन के साथ साथ आपका वन ईयर का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, काफ़ी कैंडिडेट क्या गलती करते हैं कि जो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है वो आपका जीरो एक जीरो आठ और दो हज़ार तेईस के बाद में का बना लेते हैं, तो ये सर्टिफिकेट आपके नहीं चलने वाला है। जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो जीरो एक जीरो आठ दो हज़ार तेईस से पहले का होना चाहिए। ये थे कुछ कैंडिडेट्स के डाउट थे। आशा करता हूँ इस वीडियो में जो आपके डॉक्यूमेंट है वो आपको समझ में आया होगा कि किस डेट के आपके डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। और जो आपके जो डोमिसाइल और जो ई डब्ल्यू एस है वो आपके सेंट्रल लेवल के बनाए ने है और आपके जो अभी तक अपने सेंट्रल लेवल के नहीं बनाए हैं, तो आपको क्या है कि इस डेट से पहले का डोमिसाइल और ई डब्ल्यू एस आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में चाहिएगा, अभी का आपको वहाँ पर अलाउ नहीं किया जाएगा। आशा करता हूँ यही वीडियो आपके लिए यूजफुल रहा होगा। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।